एक दूरबीन के शुरुआती नतीजों के आधार पर यह रिपोर्ट प्रकाशित हुई कि शुक्र ग्रह यानी वीनस के बादलों में जीवन के सबूत मिले हैं। और ये रिपोर्ट बाहर आते ही मीडिया में, यूट्यूब पर ऐसे वीडियोस की बाढ़ आ गई जिसमें कहा जाने लगा कि शुक्र ग्रह में जीवन मुमकिन है, वहां रहा जा सकता है। तमाम ऐसे वीडियोस की बाढ़ आ गई। इसमें से बहुत कम जानकारी जो है वो सही है और इस जानकारी के आधार पर यह कहा जा सकता है कि शुक्र ग्रह में जीवन शुरू होने के सबूत शायद नहीं है, वो जीवन खत्म होने के सबूत है। पूरा मामला क्या है, क्या है ये शुक्र ग्रह जो धरती से बिल्कुल मिलता जुलता है, आकार भी करीब करीब धरती जैसा है? यही जानेंगे आज Pin N Post के इसी वीडियो में। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ओंकार। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये सारी चीज शुरू हुई कार्डिफ यूनिवर्सिटी के दो रिसर्चरों की रिसर्च से। 2017 में उन्होंने एक टेलीस्कोप के जरिए वीनस यानी शुक्र ग्रह के जो बादल हैं उनके रेडियो वेवलेंथ जांचनी शुरू की और इस दौरान उन्हें अंदाजा लगा या उन्हें इस बात के संकेत मिले कि उन बादलों में फॉस्फीन हो सकती है, क्योंकि फॉस्फीन बहुत ही आसानी से पहचानी जाने वाली एक गैस है। ये फॉस्फोरस जो होता है उसका एक एटम और उससे पिरामिड की तरह हाइड्रोजन के 3 एटम जुड़े होते हैं, वैसे गैस बनती है और ये बड़ी मुश्किल से बनती है और एक बार अगर ये बन जाए तो बड़ी मुश्किल से टूटती है, यानी अगर ये बन गई तो ये रहती है। और इसका जो खास केमिकल स्ट्रक्चर है पिरामिड की तरह, उसकी वजह से ये आसानी से पहचान में आ जाती है इसकी वेवलेंथ। तो इस आधार पर रिसर्चर इस नतीजे पर पहुंचे कि वहां पर फॉस्फीन है। अब फॉस्फीन को जीवन का सबूत क्यों माना जा रहा है या जीवन का संकेत क्यों माना जा रहा है? इसकी अहम वजह है कि फॉस्फीन को लेकर हमारी यानी इंसानों की जो जानकारी है, हमें फॉस्फीन धरती पर दलदली इलाकों में मिलती है या पेंगुइन या कुछ और जो जीव हैं उनकी गट में यानी उनकी आंतों में जो बैक्टीरिया होते हैं वो फॉस्फीन इस्तेमाल करते हैं, वो फॉस्फीन बनाते हैं। बैक्टीरिया जो बहुत ही कम ऑक्सीजन में रहते हैं वो फॉस्फीन बनाते हैं। ये हमारी जानकारी है। या फॉस्फीन इंडस्ट्रियल तौर पे बनाई जा सकती है, वो एक बड़ा दूसरा तरीका है। इंडस्ट्रियल तौर पर जो फॉस्फीन बनाई गई वैसी फॉस्फीन का इस्तेमाल पहले विश्व युद्ध में एक केमिकल वेपन के रूप में भी किया गया, क्योंकि इंसान और ज़्यादातर ऑक्सीजन, सांस के रूप में ऑक्सीजन लेने वाले जीवों के लिए फॉस्फीन एक जहरीली गैस है, लेकिन बैक्टीरिया के लिए जहरीली नहीं है। इस आधार पर वैज्ञानिकों को लगता है कि अगर शुक्र के बादलों में फॉस्फीन है तो इसका मतलब वहां कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म या माइक्रो बैक्टीरिया हो सकता है जो इस गैस को बना रहा हो।
ये सिर्फ इतनी सी जानकारी जो है या इतना धरती का जो हमारा अनुभव है उसके आधार पर कहा जा रहा है कि शुक्र ग्रह के बादलों में जीवन के सबूत मिले हैं। अब इसकी कुछ काउंटर बातें। फॉस्फीन सिर्फ शुक्र ग्रह के बादलों में ही नहीं है, फॉस्फीन बृहस्पति में भी पाई जाती है और शनि ग्रह में भी पाई जाती है। वहां पर बहुत ज्यादा जटिल क्रियाओं के जरिए ये बनती है, यानी शायद जैसे हम इंडस्ट्री में बनाते हैं फॉस्फीन, शायद वैसे ही कुछ क्रियाएं वहां भी होती हों। जीवन का उससे कोई लेना देना नहीं है। ये बात हमें पता चल चुकी है कि उन दो जगहों पर जीवन का अभी तक का कोई इस तरह का संकेत नहीं मिला। हाँ, फॉस्फीन के संकेत बृहस्पति यानी जुपिटर में भी मिले हैं और शनि यानी सैटर्न में भी मिले हैं। अब बात आती है कि फॉस्फीन में जीवन के सबूत कैसे माने जा रहे हैं। इसकी एक बड़ी वजह है कि शुक्र और पृथ्वी के बीच जो सिमिलैरिटी है, दोनों ग्रह करीब करीब बराबर आकार के हैं। शुक्र थोड़ा सा धरती से छोटा है, लेकिन कुछ और परिस्थितियां वहां बिल्कुल धरती जैसी हैं। जैसे शुक्र ग्रह पर गुरुत्व बल जो है वो धरती के ही बराबर है, वहां पर चट्टानें हैं धरती की तरह। और माना यह भी जाता है कि अरबों साल पहले शायद शुक्र में पानी था, और क्योंकि सूरज से वो बहुत ज़्यादा नज़दीक है इस वजह से वो पानी धीरे धीरे सूख गया। वहाँ बहुत ज़्यादा वोल्केनोज हैं, धीरे धीरे वहाँ कुछ ऐसा हुआ कि अरबों साल तक शुक्र ग्रह से सारा पानी उड़ गया, वो उस भाप में बदल गया जो शुक्र ग्रह में 65 मील मोटी शुक्र ग्रह के बाहर एक बादलों की परत है। वो शायद कहा वैज्ञानिकों को अंदाजा है कि वो इसी वजह से बनी हुई है। तो ये तो बात हो गई पृथ्वी के साथ शुक्र ग्रह की सिमिलैरिटी की। लेकिन जब इस तरह का कहा जाता है या ऐसे मैसेज देने की कोशिश की जाती है कि वहाँ इंसान बस सकता है, ये हो सकता है, वो हो सकता है, जीवन के लिए बहुत वहाँ धरती के पास है, वहाँ जाकर इंसानी बस्ती बनाई जा सकती है, तो ये बात करीब करीब नामुमकिन सी है और इसकी बड़ी ठोस वजह है। पहली वजह तो यह है कि शुक्र ग्रह पर धरती के मुकाबले, धरती में जब हम रहते हैं इंसान हम सारे, तो एक सर्टन दबाव रहता है हवा का, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में मदद मिलती है। पूरा ऑर्गेनिज्म हमारा और बहुत सारी चीज़ों का वैसे चलता है उस एयर प्रेशर के साथ। लेकिन शुक्र ग्रह में धरती के मुकाबले 90 गुना जो है ज़्यादा एयर प्रेशर महसूस होता है। यानी अगर इंसान शुक्र ग्रह में चला भी जाए तो वहां जाते ही पहले तो उसे 65 मील मोटे बादलों की परत को पार करना होगा, 65 मील, जिसमें फॉस्फीन है और भी गैसें हो सकती हैं।
उसके बाद जैसे ही इंसान उसकी चट्टानों तक पहुंचेगा, वैसे ही वो प्रेशर इंसान के पूरे बदन को फाड़ के रख देगा। जी हाँ, फाड़ के रख देगा। 90 गुना ज्यादा प्रेशर, यानी कि आप पानी की गहराई में 900 मीटर चले जाए, वहां पर जो 900 मीटर गहरे पानी में जो दबाव आप महसूस करेंगे, करीब करीब उतना दबाव शुक्र ग्रह में, वीनस में इंसान महसूस करेगा। अब इसके अलावा एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, वो बात यह है कि शुक्र ग्रह का जो तापमान है वो 480 डिग्री से ज्यादा है, सेल्सियस से ज्यादा है उसकी सतह का तापमान। 480 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा सतह का तापमान, इसका मतलब है कि वहां पर एल्यूमिनियम एलॉय या लेड, जिसके हम लोगों के घर में जो पानी के पाइप होते हैं, लेड से उस पानी के पाइप बनते हैं, वो चीज़ें, ये ऐसी धातुएं उस टेम्परेचर में गल जाती हैं, इस टेम्परेचर में। तो अब आप अंदाज़ा लगाइए कि इस टेम्परेचर में क्या वहां रहा जा सकता है या नहीं रहा जा सकता है। अब बात आती है फॉस्फीन की, कि वहां फॉस्फीन कैसे है। तो वैज्ञानिकों का मानना है कि शायद शुक्र में कभी जीवन रहा होगा, जब वहां पानी होगा, बड़े बड़े सागर थे, तब वहां जीवन रहा होगा। लेकिन वोल्केनिक एक्टिविटीज, रेडिएशन और सूर्य से नज़दीकी की वजह से वहां कुछ ऐसा हुआ कि वो सारा पानी सूख गया और शायद उस पानी के सूखने के साथ, उन ज्वालामुखी गतिविधियों के साथ शुक्र ग्रह में जीवन भी खत्म हो गया, जो वहां उसकी सरफेस में था, चट्टानों की तरह, जो धरती की तरह मिलता जुलता है, वो जीवन वहां खत्म हो गया। तो उसके आधार पर शायद वो जो उसके बादलों में कुछ कुछ चीजें हैं, वो हो सकता है कि वैसा हो। क्यों? क्योंकि कैरेबिया में भी जो वेस्ट इंडीज की तरफ सागर है, वहां भी जमीन से करीब करीब 6 किलोमीटर ऊपर, 6000 मीटर ऊपर बादलों में माइक्रो ऑर्गेनिज्म के सबूत मिले हैं। तो हो सकता है कि वो रहा हो, इतनी ऊंचाई तक माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिल सकता है। लेकिन इसके आधार पर यह कह देना कि वो जीवन के लिए मुफीद है, शुक्र में रहा जा सकता है और शुक्र में इंसानी बस्ती बनाने का ख्वाब देखा जा सकता है, ये चीज़ें शायद गलत हैं। क्यों? क्योंकि खुद जिन वैज्ञानिकों ने ये रिसर्च की है वो भी कह रहे हैं कि फॉस्फीन का जो सबूत मिला है शुक्र के बादलों में, ये बहुत ही इनिशियल रिजल्ट है, बहुत ही पहले, सिर्फ एक रिसर्च का ये नतीजा है। अभी इस नतीजे को कई और रिसर्च के जरिए इसको वैलिडेट किया जाना है, कई और रिसर्च की जाएंगी, उसके बाद पक्के तौर पर कहा जा सकेगा कि वाकई में वहां फॉस्फीन है या नहीं है, अगर है तो किस आधार पर बनी। ये खुद वैज्ञानिक कह रहे हैं कि इस नतीजे के आधार पर किसी बड़े कंक्लूजन तक पहुंचना अभी जल्दबाजी होगी।
तो दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर अभी तक आपने Pin N Post को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर डालिए। अगले हफ्ते एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आप लोगों से फिर होगी मुलाकात। नमस्कार।